गर्मा गर्म कड़ी पकौड़े चावल खाने में मिल जाए तो और क्या चाहिए। आज मैं लेके आई हूँ बहुत ही अमेजिंग सुपर सॉफ्ट स्पंजी कड़ी पकौड़े की recipe, जो खाने में अच्छा है ही, इसे बनाना भी बहुत ही आसान है। तो फिर चलिए शुरू करते हैं। तो लेते हैं एक बॉल बॉल में डालते हैं बेसन, नमक, हल्दी थोड़ा सा, जीरा गोटा, हींग, थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसको अच्छे से फेंट लेना है। हमने इसमें मीठा सोडा का इस्तेमाल नहीं किया है, बस ऐसे ही बना रही हूँ। इसको पानी में डाल के चेक करते हैं। नहीं, ये पानी के ऊपर नहीं तैर रहा है, इसका मतलब ये नहीं हुआ है। बेसन को और फेंटना होगा क्योंकि बेसन बहुत ही अच्छे से फेंटना होता है। बेसन अच्छे से फेंट जाता है तो उसको पानी के ऊपर वो तैरने लगता है बड़ी। तो देखिए कितने अच्छे से पानी के ऊपर तैरने लगा है। It means कि बेसन अब रेडी हो चुका है पकौड़े बनाने के लिए। तो चलते हैं अब आगे की प्रोसेस की ओर। कढ़ाई में ऑयल डाल देना है। अब उसमें छोटे छोटे पकौड़े निकाल लेना है। देखिए इस तरह से छोटे छोटे पकौड़े को स्पून की मदद से ऑयल डाल देना है और फिर उसको पलट देना है। इसे इसको ब्राउन कर लेना है। तो ये बनके देखिए रेडी हो चुका है। फिर डाल देते हैं थोड़े से बेसन और बचे हुए हैं, उसको भी पकौड़े बना के निकाल लेती हूँ। तो इस तरह से पकौड़े बनाने से बहुत ही अच्छे और फूले फूले बनेंगे। भी निकाल लेंगे। अब बर्तन में जो बेसन लगे हुए थे उसमें पानी डाल के उसको अच्छे से मिला लेते हैं क्योंकि ये घोल में काम आएँगे। तो ये बड़ी बोलिए या पकौड़ा बन के रेडी हो चुका है। अब मसाला रेडी कर लेते हैं। एक स्पून धनिया पाउडर, आधा स्पून जीरा, आधा स्पून लाल मिर्च पाउडर, एक स्पून हल्दी पाउडर को एक बॉल में डाल देते हैं। उसमें नमक डाल देते हैं और पानी डाल के उसको सोक करने के लिए रख देते हैं। इस तरह से मसाला का टेस्ट अच्छा आता है। अब छौंक में जीरा, हींग, तेज़पत्ता डाल के ये मसाले जो हैं वो डाल देते हैं और थोड़ा पानी डाल के दो मिनट के लिए इसको ढक देंगे ताकि अच्छे से मसाला पक जाए। कड़ी पकौड़े में या कड़ी बड़ी में मैं खटाई के लिए ये आम का टुकड़ा जो होता है सुखा के रखते हैं उसका यूज़ कर रही हूँ। कब दही का यूज़ नहीं कर रही हूँ तो इसको पानी में भिगो के रख देती हूँ सोख के लिए। मसाला भी ऑयल छोड़ दिया है तो ये मसाला अब हो चुका है। इसको दो मिनट के लिए भून लेते हैं। देखते हैं ऑयल कितना अच्छा से छोड़ दिया है। बस ये रेडी हो चुका है। अब इसमें पानी डाल देती हूँ। मैं ग्रेवी के लिए गर्म पानी का यूज़ कर रही हूँ, आप चाहे तो ठंडा पानी भी ले सकते हैं। अब इसमें एक उबाल आने तक छोड़ देते हैं, फिर डाल देते हैं इसमें जितने भी मैंने पकौड़े या बड़ी छान के रखे हुए हैं वो डाल देते हैं। इसमें भी एक उबाल आने देते हैं। जब ये उबाल आ जाएगा तो इसमें जो बेसन का पानी का घोल जो हमने रेडी करके रखा हुआ था वो डाल देते हैं और फिर इसमें उबाल आने देते हैं और वो आम का जो टुकड़ा करके रखा है वो डाल देती हूँ। इससे बहुत ही अच्छा खट्टा का टेस्ट आता है, जो कि आपका कड़ी बड़ी का टेस्ट बहुत ही ज़्यादा बढ़ा देता है। तो ये देखिए कड़ी बड़ी मेरा बन के रेडी हो चुका है। बहुत ही स्वादिष्ट कड़ी बड़ी और बहुत ही फूली फूली बनी है। अब इसमें छौंक लगाएँगे। इसके लिए कड़ी पत्ता ले लेते हैं। इसको धो के साफ़ कर लिए हैं। एक चम्मच घी और उसमें जीरा, कड़ी पत्ता डाल के इसका तड़का रेडी कर लेना है। तो ये देखिए बहुत ही अच्छा तड़का कड़ी में लग चुका है। ये recipe कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। मेरे चैनल पर नए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए।